jaan nisar 2024 कहानी हिंदी में jaan nisar एक इमोशनल और रोमांटिक ड्रामा है जो नौशेरवान गजनवी और दुआ की प्रेम कहानी पर आधारित है। नौशेरवान डेनिश तैमूर एक अमीर और प्रभावशाली परिवार से है। अपने भाई की मृत्यु के बाद वह परिवार की जिम्मेदारियां संभालता है। दुआ हिबा बुखारी एक सीधी सादी लड़की एक मध्यम वर्गीय परिवार से है। नौशेरवान और दुआ की मुलाकात एक कठिन परिस्थिति में होती है, जहां नौशेरवान दुआ की सादगी और मासूमियत से प्रभावित हो जाता है। कहानी का पहला मोड़ नौशेरवान अपने परिवार के दबाव और सामाजिक रुकावटों के बावजूद दुआ से शादी करने का फैसला करता है, लेकिन उनकी राह आसान नहीं है। उनकी प्रेम कहानी में कई समस्याएं और गलतफहमियां आती हैं, खासकर कशमाला हिबा अली खान, जो नौशेरवान के प्रति जुनूनी है और दुआ के जीवन में मुश्किलें खड़ी करती हैं। नया मोड़ जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती है, दुआ और नौशेरवान की नज़दीकियां बढ़ती हैं, लेकिन एक गहरा राज उभर कर आता है। नौशेरवान के परिवार में छुपे हुए एक पुराने दुश्मन का चेहरा सामने आता है, जो उनके जीवन को तहस नहस कर सकता है। इस दुश्मन के कारण नौशेरवान को एक ऐसा फैसला लेना पड़ता है जो उसकी ओर दुआ की जिंदगी बदल कर रख देगा। अब नौशेरवान को यह साबित करना है कि वह दुआ के लिए अपनी जान भी निसार कर सकता है। इस नए ट्विस्ट के साथ कहानी में तनाव बढ़ जाता है और दर्शकों की दिलचस्पी भी। क्लाइमेक्स कहानी के अंत में कशमाला के अतीत के रहस्यों का खुलासा होता है, जो उसकी नकारात्मकता और नफरत का कारण बताते हैं। नौशेरवान और दुआ के बीच की सभी गलतफहमियां दूर होती हैं और उनका प्रेम जीतता है। अंत में कशमाला अपनी गलतियों को स्वीकार करती है और नौशेरवान और दुआ खुशी खुशी अपने जीवन की नई शुरुआत करते हैं। वीडियो के लिए अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को Subscribe करना न भूलें। अपने कमेंट्स और लाइक के साथ हमें बताएं कि आप आगे कौन सी कहानियों पर वीडियो देखना चाहते हैं।